हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 2nd year में है, Botany का First Paper लेके आए हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन, जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है हमारे एग्जाम के लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम 2022 की बात कर रहे हैं। तो सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि वीडियो को एक बार शेयर कर देंगे दोस्तों में। 2022 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इन क्वेश्चनों को याद करके 90% प्लस लाएंगे बेटा, 90% प्लस यहीं से मिलेगा, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। अपने बुक नोट्स गेस पेपर पर टिक लगा लो जिससे भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। और इनके हम नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा देंगे, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप नोट्स पे टच करके आप नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। सब कुछ आपको यहाँ दिया जा रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है बेटा। तो देखो एक चैनल और है जिसका नाम है bsc बाय Paperhacker, जिसपे हम bsc की वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। कोई भी दिक्कत आती है तो हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देखो यहाँ बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन है आवृतजीवी पौधों का वर्गीकरण, इस पर टिक लगाएंगे। आवृतजीवी पौधे हैं उसका वर्गीकरण के बारे में हम याद करेंगे। संवहन ऊतक की संरचना, संवहन ऊतक की संरचना के बारे में देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है भ्रमण कोश का विकास किस प्रकार से होता है, आप इसको देखेंगे। और प्रभाजी ऊतक क्या होता है और साधारण ऊतक क्या होता है, इन दोनों ऊतक के बारे में थोड़ा सा आप देख लेंगे, वरना हम इसको करा देंगे, अपने वीडियो में करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप क्वेश्चन पे अभी टिक लगाइए, बस ये देखना है कि हमें 2022 में ये पढ़ाना है, इसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ाना है। जो जो आपके बुक में नोट्स में मिल रहा है, आपके गेस पेपर में जो भी जो मिल रहा है मैं जो बोल रहा हूँ और जो जो मिल रहा है उस पर टिक लगा लो, बाकी वही पढ़ना है, बाकी कुछ और मत पढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि ये मोस्ट इंपोर्टेंट है जो प्रीवियस ईयर में बार बार पूछे जा चुके हैं, वही क्वेश्चन हमने उठा के लेके आए। इसको देखिए, यहाँ बोला गया है हचिंसन जो था उनके द्वारा एक पुष्पी पौधों का वर्गीकरण और उनके सिद्धांत के बारे में याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हर्बेरियम कैसे तैयार किया जाता है, इसके महत्व और बॉटनिकल गार्डन। हर्बेरियम बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट पे लगाना हर्बेरियम। उसके बाद में बॉटनिकल गार्डन मोस्ट इंपोर्टेंट पे लगा लेना, बहुत ज्यादा पूछा जाता है बॉटनिकल गार्डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो अंतरराष्ट्रीय वनस्पति नामकरण का लक्षण किस प्रकार से होता है, वो आप देख लेना है। और उसके बाद में आता है ये देखना तो देख लेना, वरना छोड़ देना, वरना ये वाला बेंथम और हुकर का वर्गीकरण मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस पे मोस्ट में लगा देना बेटा, इस पे मोस्ट पे टिक लगाएंगे। बेंथम और हुकर का जो वर्गीकरण था, क्लासिफिकेशन था, उसके बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट। देखो कुछ फैमिली आपको देखने को मिलती है, मैं यहाँ कुछ फैमिली लिख रखी है, यहाँ से लेके यहाँ तक। आपके नोट्स गेस पेपर में जो भी आपके नोट्स में गेस पेपर में है उस पर टिक लगा लेना, और जो नहीं है उसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इन फैमिली से बाहर कुछ नहीं आता, ऑल यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, इससे बाहर कुछ नहीं पूछा। ये फैमिली एक या दो फैमिली यहाँ से जरूर बनती है, जैसे कि रोलेसी कुल है, कुकरबिटेसी कुल है, ठीक है, गैमनीएसी कुल है, तो ये सब बहुत ज्यादा फैमिली है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैमिली है, इनको याद कर लेना, ठीक है। सोलिनेसी कुल है, उनके लक्षण महत्व पूछता है, ठीक है। लिलिएसी कुल है, ग्रेमनी कुल सबसे ज्यादा पूछता है, इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना। ग्रेमनी कुल और लिलेसी कुल ये, और रेणु देखो यह है रेणु रेणु निकिलसी कुल, ये वाला, ये फैमिली, ये तो ये फैमिली देख रहे हैं, ये तीन फैमिली मोस्ट इंपोर्टेंट होती है, सबसे ज्यादा पूछता है। लेकिन फिर भी आपको जो जो मिल रहा है यहाँ इतनी फैमिली में।
पे टिक लगाना, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में टिक लगाएंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है, हर्बेरियम तैयार करने के ऊपर हम देख चुके हैं, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। पौधों में विभिन्न ऊतक, तो टिश्यू सिस्टम के बारे में देख लेना है। पौधों में विभिन्न ऊतक तंत्र जो पाया जाता है, किस प्रकार का ऊतक तंत्र पाया जाता है प्लांटों में, वो हम याद करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में आता है पौधों के तनों में जो मेरिस्टम होता है, मेरिस्टम का वर्णन मोस्ट इंपोर्टेंट है। पौधों में मेरिस्टम का वर्णन इस प्रकार से पूछेगा, इसको अच्छी तरीके से देख लेना, ठीक है। और आसंग जनन किसे कहते हैं, आसंग जनन को उपसंयोजन भी कहते हैं, इसको अच्छी तरीके से देख लेना है। इसे हम ओपोमिक्स बोलते हैं, अपोमिक्स, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से देख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में कैम्बियम कैसे तैयार, देखो कैम्बियम क्या है, कैम्बियम के बारे में पूछ लेता है, इस पर टिक लगाएंगे। तो इनाम पद्धति के बारे में देख लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और कैम्बियम इज मोस्ट इंपोर्टेंट, इसको देख लेंगे। आसंग, देखो आसंग द्वितीय वृद्धि होती है, आसंग द्वितीय वृद्धि के बारे में इसको अच्छे तरीके से देखना, सेकेंडरी ग्रोथ के बारे में, ठीक है। अब नॉर्मल सेकेंडरी जो ग्रोथ होती है उसके बारे में देख लेना है। और जरायुग्मास क्या होता है इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है। और मैंने आपको बताया ऊपर कि पौधों में देखो आसंग जो बोला आसंग द्वितीय वृद्धि, ठीक है, अब नॉर्मल कह सकते हैं सेकेंडरी ग्रोथ, उसके बारे में पूछेगा किसमें, एक पौधा आपको बताएगा उसके तने के बारे में, जिसे कहते हैं, कह सकते हैं देखो आसंग जनन, ये इतना तो जरूर पूछता है आपसे, या इतना short में याद रखना, ये short में पूछेगा, ये short में ही आपसे पूछेगा, ठीक है। तने के बारे में पूछ सकता है, लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आसंग द्वितीय वृद्धि किसे कहते हैं, जिसे अब नॉर्मल सेकेंडरी ग्रोथ कहते हैं। इसको अच्छे तरीके से देख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बस इतना ही पढ़ लेना, वहीं से मिल जाएगा, इसको छोड़ो, ठीक है। ज्यादा बहुत ज्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे कि आप पे होंगे नहीं, जो बता रहा हूँ तो पढ़ लो। देखो आवृतबीजी पौधों का निषेचन किस प्रकार से होता है, फर्टिलाइजेशन किस प्रकार से होता है, वो आप देख लेंगे, ठीक है। और माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का वर्णन, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप टिक लगाएंगे बेटा, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट पे टिक लगा लो। उसके बाद में आता है छत्रक पुष्पक्रम क्या होता है, छत्रक पुष्पक्रम किसे कहते हैं, ये देख लेना, ठीक है। और बहुप्रवणता के बारे में देख लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, उसके महत्व के बारे में पढ़ लेंगे। और आवृतबीजी पौधों, जो पौधे होते हैं, प्लांट होते हैं, उनमें भ्रमण पोष और उनके टाइप, उनके वर्ग के बारे में देख लेंगे, ठीक है, जिसे एंडोस्पर्म कहते हैं, एंडोस्पर्म के बारे में। आवृतबीजी पौधे होते हैं, बीजी पौधे होते हैं, उनमें एंडोस्पर्म के बारे में, उनके प्रकार, उनके टाइप के बारे में देख लेंगे, ठीक है। यहां से बेटा एक क्वेश्चन जरूर आता है, तने का रूपांतरण किस प्रकार से होता है, तने के रूपांतरण के बारे में, पेरिड्रम किसे कहते हैं, परिभाषा पूछ लेता है, वातरंध किसे कहते हैं, ठीक है, और कह सकते हैं पर्णव वृंद किसे कहते हैं, पर्णव स्तंभ किसे कहते हैं, ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। द्विनिषेचन मोस्ट इंपोर्टेंट है, द्विनिषेचन के बारे में डबल फर्टिलाइजेशन से कहते हैं, और अनिश्चित फलन किसे कहते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, टिक लगाओ बेटा, ठीक है। और जीनिया और मेटाजीनिया में अंतर पूछ लेता है, इसको आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। भ्रमण पोष चूसांग किसे कहते हैं, इसको पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। जो बता रहा हूँ बॉक्स में बंद कर रहा हूँ, ये आपको पढ़ रटना है आपको।
द्विबीजपत्री भ्रमण का विकास किस प्रकार से होता है, आप ये पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में हम बस यही कहेंगे लास्ट में ये क्वेश्चन और देखना है, जिसे कहते हैं एक संज्ञ और दो संज्ञ पुंकेसर में अंतर पूछ लेता है, इसको याद कर लेंगे, ठीक है। और जीवाणु भ्रमण कोश के बारे में देख लेंगे, जिसे जीवाणु भ्रमण कोश कहते हैं, तो देख लेना। विलयन क्या होता है इसको पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, विलयन मोस्ट इंपोर्टेंट में लगा देंगे बेटा, ठीक है। और अनिश्चित, देखो अनिश्चित जनन किसे कहते हैं ये देख लेना है। जीवाणु जो जीवाणु होते हैं उनके प्रकार टाइप ऑफ ओवेल्स देख लेना है आपको। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो परागण और पराग स्वपरागण जो होते हैं उसके बारे में अंतर पूछ लेता है, बस इतना देख लेना और बाकी कुछ देखने की यहाँ जरूरत नहीं पड़ेगी। आसंग जनन मैं ऊपर दे चुका हूँ, आसंग जनन में अपोमिक्स में ऊपर बता चुका हूँ, तो यहाँ देखने की जरूरत नहीं है, वहीं आप देख लेना, ठीक है बेटा। इतना ही पढ़ना है, इसके अलावा कुछ और नहीं देखना है। यही मोस्ट इंपोर्टेंट थे 2022 के एग्जाम के लिए। ऑल यूनिवर्सिटी जो जो आपके गेस्ट पेपर मिल रहा है आप उस पर टिक लगा लो, जो नहीं मिल रहा है उसको छोड़ दो, लेकिन जो मिल रहा है उसको टिक लगा के याद करो, वही याद कर रहा है अच्छे तरीके से, ठीक है। और बाकी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी अलग से मैं इंपॉर्टेंट वीडियो डाल दूंगा, चिंता मत करो। एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको सब कुछ दूंगा जो एग्जाम में आ रहा है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों, थैंक यू.